Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही हेल्दी रेसिपी, बहुत ही हेल्दी चाट यानी कि MakhanaChaat. बनाना इसे बहुत आसान है, लेकिन हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। तो चलिए फिर देर न करते हुए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इसे अपने घर पर आसानी से किस तरह से बनाएंगे। तो फ्लेम ऑन करके मैंने रख दिया है पैन। अब डालेंगे इसमें आधा चम्मच के करीब देसी घी। थोड़ा सा मेल्ट होने के बाद डालेंगे इसमें कुछ मसाले। तो मसालों में मैं ले रही हूँ वन फोर्थ टी स्पून के करीब लाल मिर्च का पाउडर यानी कि red chilli powder. One fourth teaspoon ही लेंगे हम हल्दी पाउडर यानी कि टर्मरिक पाउडर। आधा चम्मच के करीब मैंने लिया है चाट मसाला, क्योंकि इसमें नमक भी होता है इसलिए नमक ध्यान से डालिएगा। वन फोर्थ टी स्पून मैंने लिया है रोस्टेड क्यूमिन पाउडर। देखिए, मैंने मखाने को पहले से ही अच्छी तरह से रोस्ट करके रखा हुआ है एयर टाइट कंटेनर में, तो मुझे बार बार मेहनत करनी नहीं पड़ती है। देख रहे हैं ना आप कितने क्रिस्पी हैं। तो बस मसाले को अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं एक बार घी में, और इसमें डाल देते हैं हम फूल मखाने। बहुत ही सॉफ्ट होते हैं फ्रेंड्स, इनका अपना टेस्ट बिल्कुल नहीं होता, लेकिन हम जब मसालों के साथ इसे खाते हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, और चाट के रूप में तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो आप इस तरह से बनाकर ज़रूर एंजॉय कीजिए। शाम की छोटी मोटी भूख के लिए ये बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है। शाम की जो भूख होती है फ्रेंड्स, उसे आप स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा, क्योंकि अगर आप शाम की भूख को अगर स्किप कर देंगे तो रात को आप हैवी नाश्ता करेंगे, हैवी डिनर करेंगे, और जिससे आपका पेट हो जाएगा थोड़ा भारी, तो वो आपके लिए ठीक नहीं है। इसलिए शाम को थोड़ा बहुत आप इस तरह से इंजॉय कर सकते हैं। तो देखिए, मैंने सारे मसाले अच्छी तरह से उसके ऊपर कोट कर दिए हैं मखाने के ऊपर। अब हम डालेंगे एक बोल में कटा हुआ टमाटर, कटा हुआ हरी मिर्च, कटा हुआ हरा धनिया और कटी हुई प्याज। तो चटपटा बनाना है और बहुत ही टेस्टी बनाना है, तो ये सभी चीज़ें हम इसमें डाल देंगे। देखिए, आप इसमें कोई भी वेजिस डाल सकते हैं, आप इसमें खीरा भी डाल सकते हैं, आप इसमें और भी जो आपको पसंद है वेजिस इसमें ऐड कर सकते हैं जो कच्ची खाई जाने वाली होती हैं। अब डालेंगे हम इसमें थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ी सी लाल मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा काला नमक। बहुत ही बेस्ट होता है और अच्छा भी आता है इसका टेस्ट। और हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, झटपट से बन जाती है। अगर फूल मखाने को आप फ्रेंड्स पहले से ही रोस्ट करके एयर टाइट कंटेनर में रख देंगे ना, और जब भी आपको चाट बनानी हो तो आप इसे इस तरह से बना सकते हैं। तो एक नींबू का रस भी मैंने इसमें ऐड कर दिया। अब डाल देंगे इसमें रोस्टेड मूंगफली के दाने। ये भी बहुत ही अच्छे लगते हैं, टेस्टी लगते हैं और बहुत ही हेल्दी होते हैं। तो सभी चीज़ों को मैंने देखिए अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। और वेट लॉस के लिए ये बहुत बेस्ट है फ्रेंड्स। सबसे ज़्यादा तो मैं आपको ये बता दूं, वेट लॉस के लिए ये आप इसे ज़रूर खाएं, आपके लिए ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो इन सभी चीज़ों को अब हमें करना है अच्छी तरह से मिक्स।
अपनी डेली लाइफ में इसे ज़रूर आप खाया कीजिएगा, ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो देखिए सभी चीज़ें आपस में मिक्स हो गई हैं और देखिए कलर कितना अच्छा लग रहा है, बिल्कुल कलरफुल लग रही है चाट हमारी। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको मेरी ये रेसिपी? अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक का बटन प्रेस कीजिए। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह से अच्छी अच्छी ईजी ईजी रेसिपीज़ मैं आपके लिए लेकर आती रहूँगी। तो लीजिए हेल्दी चाट, Makhana Chaat हमारी बनकर बिल्कुल तैयार है। वेट लॉस के लिए भी सबसे बेस्ट है। फिर मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।